Hello friends, welcome back to my channel Aadi cultural world. Kanha ji के सभी भक्तों को मेरी तरफ से राधे कृष्णा। मैं प्रार्थना करती हूँ कि आप सभी स्वस्थ हों और खुश हों। देखिए, आज हम लड्डू गोपाल जी के लिए ये बहुत ही खूबसूरत सी समर स्पेशल ड्रेस बनाएंगे। आप देख सकते हैं ठाकुर जी इसको पहनकर कितने खूबसूरत लग रहे हैं। साथ ही साथ हमने कान्हा जी के लिए ये बहुत ही प्यारी सी कैप भी बनाई है। इस ड्रेस को बनाना बहुत आसान है। मैंने बहुत ही सिंपल तरीके से ये ड्रेस बनाना बताया है। इसके साथ ही साथ मैंने सभी नंबर के कान्हा जी के लिए मेज़रमेंट भी बताया है। तो प्लीज़ आप वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, जिससे कि आप बहुत आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। अगर आप ड्रेस से रिलेटेड या फिर वीडियो से रिलेटेड कोई नॉलेज चाहते हैं या फिर कोई क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो मुझे मेरे इंस्टाग्राम पर पूछ सकते हैं। मेरा इंस्टाग्राम हैंडल है Aadi cultural world two six eight। साथ ही साथ मुझे फॉलो भी करें। तो चलिए फ्रेंड्स, अब हम ये बहुत ही खूबसूरत सी कान्हा जी की समर स्पेशल ड्रेस बनाना शुरू करते हैं। इसके पहले अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करिए, जिससे मेरे आने वाली वीडियोस की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। ड्रेस बनाने के लिए हमने सबसे पहले येलो कलर के कॉटन के फैब्रिक में से एक लंबा सा पीस कट कर लिया है। हमने कॉटन का फैब्रिक यूज़ किया है क्योंकि गर्मियाँ चल रही हैं और गर्मियों में कान्हा जी के लिए कॉटन का फैब्रिक बहुत आरामदायक होता है। तो आप भी सूती कपड़े से ये पोशाक बनाएं या फिर अगर आपके पास कॉटन का फैब्रिक नहीं हो तो आप टफेटा सिल्क, रेयॉन जो भी कपड़ा आपके पास है उसे बहुत आसानी से ये ड्रेस बनाकर कान्हा जी को पहना सकते हैं। अब हम कपड़े का मेज़रमेंट देख लेते हैं। कपड़े की जो टोटल लंबाई है वो हमने 53 इंचेस यानी कि तिरपन इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो हमने 6 इंच यानी कि 6 इंच रखी है। ये मेज़रमेंट हमने सात नंबर के कान्हा जी के लिए रखा है। तो ज़ीरो से लेकर के दस नंबर तक के कान्हा जी के लिए पहले मैं आपको कपड़े की लंबाई का मेज़रमेंट बता देती हूँ। ज़ीरो नंबर के कान्हा जी के लिए कपड़े की जो टोटल लंबाई होगी वो हमें थर्टी नाइन इंचेस यानी कि उनतालीस इंच रखनी है। एक नंबर के लिए फोर्टी वन, दो नंबर के लिए फोर्टी थ्री, तीन नंबर के लिए फोर्टी फाइव, चार नंबर के लिए फोर्टी सेवन, पाँच नंबर के लिए फोर्टी नाइन, छः नंबर के लिए फिफ्टी वन, सात नंबर के लिए फिफ्टी थ्री, आठ नंबर के लिए फिफ्टी फाइव, नौ नंबर के लिए फिफ्टी सेवन और दस नंबर के कान्हा जी के लिए कपड़े की जो टोटल लंबाई होगी वो हमें फिफ्टी नाइन इंचेस यानी कि उनसठ इंच रखनी है। अब ज़ीरो से लेकर के दस नंबर तक के कान्हा जी के लिए मैं आपको कपड़े की चौड़ाई का मेजरमेंट बता देती हूँ। ज़ीरो नंबर के कान्हा जी के लिए कपड़े की जो टोटल चौड़ाई होगी वो हमें ढाई इंच यानी कि टू पॉइंट फाइव इंच रखनी है। एक नंबर के लिए थ्री, दो नंबर के लिए थ्री पॉइंट फाइव, तीन नंबर के लिए फोर, चार नंबर के लिए फोर पॉइंट फाइव, पाँच नंबर के लिए फाइव, छः नंबर के लिए फाइव पॉइंट फाइव, सात नंबर के लिए सिक्स, आठ नंबर के लिए सिक्स पॉइंट फाइव, नौ नंबर के लिए सेवन और दस नंबर के कान्हा जी के लिए कपड़े की जो टोटल चौड़ाई होगी वो हमें साढ़े सात इंच यानी कि सेवन पॉइंट फाइव इंच रखनी है। ड्रेस बनाने के लिए हमने इतना लंबा कपड़ा कट किया है क्योंकि कपड़ा जितना ज़्यादा लंबा होगा प्लेट्स उतनी ज़्यादा आएंगी और घेर भी उतनी ही ज़्यादा आएगी, तो ड्रेस का लुक बहुत अच्छा लगता है। अगर आपके पास इतना लंबा कपड़ा नहीं हो तो आप कम कपड़े में भी ये ड्रेस बहुत आसानी से बना सकते हैं। प्लेट्स थोड़ी सी कम आएंगी और कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। या फिर आप चाहें तो कपड़े को पीसेस में कट करके जॉइंट भी कर सकते हैं। देखिए, हमने भी इसको यहाँ पर जॉइंट किया हुआ है।
फिर जब हम प्लेट डालेंगे ना तो ये जो हमने सिलाई लगाई है वो प्लेट्स के बीच में ढक जाएगी, तो पता भी नहीं चलेगा। तो अगर आपके पास इतना लंबा कपड़ा नहीं है तो आप छोटे-छोटे कपड़े कट कर लें और उसको ऐसे जॉइंट करके एक लंबा कपड़ा तैयार कर लें। अब हमें कपड़े को पलटकर पीछे की तरफ से रखना है और यहाँ नीचे से इसको डबल फोल्ड करना है। तो देखिए एक बार हम फोल्ड करेंगे, फिर एक बार और फोल्ड करेंगे। ऐसे डबल फोल्ड करते हुए हमें नीचे की तरफ से सिलाई लगा लेनी है। इसके साथ ही साथ इसके जो दोनों कॉर्नर्स हैं इस पर भी हमें डबल फोल्ड करके सिलाई लगानी है। सिलाई लगाने के बाद अब हम इसमें प्लेट्स डालेंगे। तो हमें कपड़े को इस तरीके से रखना है और दोनों तरफ से पकड़ते हुए ऐसे प्लेट हम डालेंगे, जिससे कि प्लेट्स बिल्कुल बराबर भी पड़ेंगी और परफेक्ट भी पड़ेंगी। देखिए आप देख सकते हैं नीचे की तरफ से ये बिल्कुल बराबर है और ऊपर से भी बिल्कुल बराबर है। अब फिर से हमें यहाँ से पकड़ना है दोनों तरफ से इसको और इसके ऊपर रखना है। आप देख सकते हैं हमने बहुत ही हल्की सी गैपिंग छोड़ी है। इसी तरीके से बिल्कुल पतले पतले से और पास पास में एक के ऊपर एक करते हुए हमें इसमें प्लेट्स डालते जाने हैं। हमें ध्यान रखना है कि जो हम प्लेट डालेंगे वो बिल्कुल बराबर होने चाहिए नीचे की तरफ से। और ऐसे ही प्लेट्स डालते हुए हमें यहाँ ऊपर की तरफ से सिलाई लगा लेनी है। हमने बहुत ही पतले पतले से और बिल्कुल पास पास में प्लेट्स डाले हैं, जिसकी वजह से इसमें बहुत ही अच्छी घेर आई है। अब कमर की यहाँ से यहाँ तक की जो टोटल चौड़ाई है वो हमने सिक्स इंच यानी कि छः इंच रखी है। तो ये मेजरमेंट हमने सात नंबर के कान्हा जी के लिए रखा है। तो ज़ीरो से लेकर के दस नंबर तक के कान्हा जी के लिए मैं आपको कमर की चौड़ाई का मेजरमेंट बता देती हूँ। ज़ीरो नंबर के कान्हा जी के लिए कमर की जो टोटल चौड़ाई होगी वो हमें ढाई इंच यानी कि टू पॉइंट फाइव इंच रखनी है। एक नंबर के लिए थ्री, दो नंबर के लिए थ्री पॉइंट फाइव, तीन नंबर के लिए फोर, चार नंबर के लिए फोर पॉइंट फाइव, पाँच नंबर के लिए फाइव, छः नंबर के लिए फाइव पॉइंट फाइव, सात नंबर के लिए सिक्स, आठ नंबर के लिए सिक्स पॉइंट फाइव, नौ नंबर के लिए सेवन और दस नंबर के कान्हा जी के लिए कमर की जो टोटल चौड़ाई होगी वो हमें साढ़े सात इंच यानी कि सेवन पॉइंट फाइव इंच रखनी है। अब हम कमर पे बेल्ट जॉइंट करेंगे। तो देखिए बेल्ट जॉइंट करने के लिए हमने फिर से कॉटन के फैब्रिक से एक पीस कट कर लिया है। इसकी यहाँ से यहाँ तक की जो टोटल लंबाई है वो हमने फिफ्टीन इंचेस यानी कि पंद्रह इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो हमने डेढ़ इंच यानी कि वन पॉइंट फाइव इंच रखी है। अब हम इसको यहाँ से रखेंगे और कमर पे बीच में सिलाई लगाकर जॉइंट कर लेंगे। दोनों तरफ से एक्स्ट्रा कपड़ा हमें छोड़ देना है। कमर पर सिलाई लगाकर बेल्ट जॉइंट करने के बाद अब देखिए हमें पट्टी को ऐसे ऊपर करते हुए रखना है और स्कर्ट को पलटकर पीछे की तरफ से रख लेना है। ये जो हमने एक्स्ट्रा कपड़ा छोड़ा था इसको हम नीचे से फोल्ड कर लेंगे, फिर एक बार इसको हमें ऊपर से फोल्ड करना है। अब बीच में से फोल्ड करते हुए हमें बराबर करके रखना है। ये जो एक्स्ट्रा कपड़ा हमने छोड़ा है देखिए इस पे हम एकदम बराबर रखेंगे और इधर की तरफ से जो हमने प्लेट्स डाली है इसके ऊपर हमें रखना है और इस पर सिलाई लगाकर बेल्ट जॉइंट कर लेनी है। बेल्ट लगाने के बाद देखिए स्कर्ट बनकर तो बिल्कुल तैयार है। अब हम कान्हा जी के लिए चोली बनाना देख लेते हैं। चोली बनाने के लिए हमने येलो कलर के कॉटन के फैब्रिक से देखिए फिर से दो पीसेस ले लिए हैं। इसकी यहाँ से यहाँ तक की जो टोटल लंबाई है वो हमने एट इंचेस यानी कि आठ इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो हमने फोर इंच यानी कि चार इंच रखी है।
तो अब देखिए हमने दोनों ही पीसेस का जो मेज़रमेंट है वो बिल्कुल बराबर रखा है, यानी कि जितनी लंबाई और चौड़ाई हमने इस पीस की रखी है उतनी ही लंबाई और चौड़ाई हमने इस पीस की भी रखी है। अब हमें इसको इसके ऊपर रखना है बिल्कुल बराबर करते हुए, और बीच में से एक बार हम इसको फोल्ड कर लेंगे, फिर एक बार और हमें इसको ऐसे फोल्ड कर लेना है। अब देखिए इधर की तरफ से ये फोल्डेड वाली साइड है और इधर की तरफ से ये ओपन वाली साइड है। तो जो फोल्डेड वाली साइड है यहाँ पर हमें नेक की कटिंग करनी है। तो आप चाहें तो डायरेक्ट भी नेक कट कर सकते हैं, या फिर पहले देखिए आप इस तरीके से नेक ड्रॉ कर लें। बहुत बड़ा नेक नहीं कट करेंगे हम, क्योंकि जब हम इस पर सिलाई लगाएंगे ना तो अपने आप गला थोड़ा सा बड़ा हो जाता है, तो इसीलिए पहले जो कटिंग करेंगे हम वो छोटे से नेक की करेंगे। अब यहाँ नीचे की तरफ से हमें लगभग डेढ़ इंच यानी 1.5 इंच पर मार्किंग कर लेनी है और यहाँ किनारे पर मार्किंग करेंगे हम। फिर देखिए यहाँ से ऐसे सीधे ले जाएंगे और ऊपर लाकर इसको गोलाई देते हुए हमें इसमें मिला देना है। हल्की सी गोलाई दी है हमने, आप देख सकते हैं इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हम इसको इसी शेप में कट कर लेंगे। कट करने के बाद जब हम इसको ओपन करते हैं तो देखिए इसका शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। अब हमने ये जो नेक की कटिंग की है यहाँ से नीचे तक हमें सीधे एक कट लगाना है। तो आप चाहें तो डायरेक्ट भी कट कर सकते हैं या फिर पहले आप एक लाइन ड्रॉ कर लें जिससे कि कट जो है वो बिल्कुल सीधा लगे। अब हम इसको कट कर लेंगे। ये जो हमने नेक की कटिंग की है ना, यहाँ पे हमें हल्की सी गोलाई दे देनी है। इसमें बहुत ज़्यादा गोलाई नहीं देंगे हम, हल्की सी गोलाई देंगे थोड़ा सा। और इधर की तरफ से भी हमें ऐसे ही थोड़ी सी गोलाई देनी है इस तरीके से। अब देखिए ये बिल्कुल परफेक्ट शेप में आ गया है। अब हम क्या करेंगे, यहाँ से हमें सिलाई लगानी शुरू करनी है और ऐसे सिलाई लगाते हुए फिर यहाँ से हम मोड़ेंगे, फिर ऐसे गले के चारों तरफ से सिलाई लगाते हुए इसको यहाँ से लेकर यहाँ तक हमें सिलाई लगाकर जॉइंट कर लेना है। सिर्फ यहाँ से हमें इसको खुला छोड़ना है। हर तरफ से हमने देखिए इसको सिलाई लगाकर जॉइंट कर लिया है। अब ये जो हमने नेक पे सिलाई लगाई है यहाँ पर हमें छोटे-छोटे से कट्स लगा लेने हैं, क्योंकि जब हम इसको पलटेंगे ना तो कट्स लगाने की वजह से इसमें बहुत अच्छी फिनिशिंग आती है। तो अभी कट्स लगाना स्किप ना करें। और साथ ही साथ हमें ये भी ध्यान देना है कि ये जो हमने सिलाई लगाई है वो नहीं कटनी चाहिए, उसके पहले ही हमें छोटे-छोटे से कट्स लगाने हैं। कट्स लगाने के बाद अब यहाँ से जो हमने इसको ओपन छोड़ा था यहाँ से हमें इसको पलट कर सीधा कर लेना है। सीधा करने के बाद देखिए इसमें कितनी अच्छी फिनिशिंग आई है, क्योंकि हमने इसको पलटा है ना तो इसमें थोड़ी सी शिकन आ गई है, इसलिए पहले हम इसको एक बार प्रेस कर लेंगे। अब हमने ये येलो कलर की लेस ले ली है। ये बहुत ही खूबसूरत लेस है और मार्केट में बहुत ही इजीली मिल जाती है। अगर आपके पास इसमें की लेस नहीं हो तो आप कोई भी दूसरी येलो कलर की लेस यूज़ कर सकते हैं।
या फिर आप जिस भी कलर के फैब्रिक से ये ड्रेस बना रहे हैं उससे मैचिंग की लेस यूज़ कर लें। इसको देखिए हमें यहाँ से लेकर यहाँ तक और इधर की तरफ से यहाँ से लेकर यहाँ तक लगा लेना है। लेस लगाने के बाद अब हमने ये गोल्डन कलर की डोरी ले ली है। इसको हमें यहाँ नीचे की तरफ से बिल्कुल बीचों बीच में रखना है और एक बार देखिए चोली को हम फोल्ड करेंगे और इसके ऊपर सिलाई लगाकर डोरी को जॉइंट कर लेंगे। अगर आपके पास डोरी नहीं हो तो आप शॉर्टन रिबन भी यूज़ कर सकते हैं या फिर खुद से डोरी बनाकर भी लगा सकते हैं। डोरी लगाने के बाद अब चोली भी देखिए बनकर तैयार है। अब हम कान्हा जी के लिए कैप बनाएंगे। कैप बनाने के लिए देखिए कॉटन का फैब्रिक लिया है हमने। इसकी यहाँ से यहाँ तक की जो टोटल लंबाई है वो हमने 15 इंचेस यानी कि 15 इंच रखी है और इसकी जो चौड़ाई है वो हमने 4 इंच यानी कि 4 इंच रखी है। अब हमें यहाँ नीचे की तरफ से इसको डबल फोल्ड करना है और इस पर सिलाई लगा लेनी है यहाँ से यहाँ तक। अब हम इसमें प्लेट्स डालेंगे तो हमें कपड़े को देखिए इस तरीके से रखना है। ऐसे बहुत ही पतली सी प्लेट हम डालेंगे और यहाँ पे इसको लॉक कर लेंगे। देखिए जहाँ से हमने डबल फोल्ड करके सिलाई लगाई है ठीक उसके ऊपर ही हमें इसको लॉक करना है। उसके बाद फिर थोड़ी दूर पे हम ऐसे प्लेट डालेंगे और यहाँ पे इसको लॉक कर लेंगे। एक के ऊपर एक करते हुए हमें प्लेट्स नहीं डालने हैं। देखिए पास पास में थोड़ी थोड़ी दूर पर प्लेट्स डालते जाएंगे हम और यहीं से सिलाई लगाते जाएंगे। प्लेट्स डालते हुए हमने यहाँ देखिए सिलाई लगा ली है। हमने एक के ऊपर एक नहीं करा है, बिल्कुल पास पास में सिलाई लगाई है। अब हम इसको फोल्ड करेंगे। जो सीधा वाला हिस्सा है उसको हमें अंदर की तरफ रखना है और पीछे की तरफ से इसको हमें फोल्ड कर लेना है। फिर यहाँ से यहाँ तक इसको बराबर करते हुए किनारे से सिलाई लगाकर हम इसको जॉइंट कर लेंगे। किनारे से लॉक करने के बाद अब हमें सुई धागा ले लेना है। हमने डबल करके धागा डाला है और देखिए जहाँ से हमने इसको लॉक किया है ना, हमें इसको पलट कर अभी सीधा नहीं करना है, पीछे की तरफ से ही हम इसको टक करेंगे। तो जहाँ से हमने इसको लॉक किया है वहाँ से हम इसको छोटा छोटा सा टक करना शुरू करेंगे। बिल्कुल ऊपर से नहीं टक करेंगे हम। देखिए थोड़ी सी जगह छोड़ते हुए फिर हमें इसको गोलाई में टक कर लेना है इस तरीके से। चारों तरफ से हमने इसको सुई धागे से टक कर लिया है। अब हमें इसको बिल्कुल टाइट करते हुए इकट्ठा करना है, ढीला नहीं रखेंगे हम। और यहीं पे इसको लॉक कर लेना है। अच्छे से लॉक करेंगे हम जिससे कि ये खुलेगा नहीं। अब हम इसको पलट कर सीधा कर लेते हैं। तो देखिए सीधा करने के बाद कैप का शेप कुछ इस तरीके से आ जाएगा। आप देख सकते हैं बहुत ही सुंदर सी कान्हा जी की न्यू डिज़ाइन की कैप बनकर तैयार है।
तो देखिए फ्रेंड्स, हमारे लड्डू गोपाल जी के लिए बहुत ही खूबसूरत सी ड्रेस और कैप बनकर बिल्कुल तैयार है और इसको बनाना भी बहुत आसान है। तो अगर आपको मेरी बनाई हुई ये ड्रेस और कैप अच्छी लगी हो तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। साथ ही साथ बेल आइकन भी प्रेस करें जिससे मेरे आने वाली वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिले। Thank you.